नमस्कार, जोहार। दूरदर्शन झारखंड में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा चौधरी और आप देख रहे हैं रोजगार समाचार। जैसा कि इस कार्यक्रम का नाम है, वैसे ही हमारा उद्देश्य भी है कि हम आप सभी दर्शकों को रोजगार से संबंधित कुछ जानकारियाँ दें। तो आइए जानते हैं कुछ विज्ञप्तियों के बारे में। आज की पहली विज्ञप्ति है जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से। यहाँ झारखंड मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु आवेदन आमंत्रित किया गया है, जिसमें कीट पालक एवं समकक्ष और कुशल शिल्पी एवं समकक्ष पदों के लिए अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसमें कुल 455 भर्तियां निकाली गई है। वैसे आवेदक जो मैट्रिक यानी दसवीं पास है, वे आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात की जाए तो कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम 35 वर्ष तक के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल एक और दो पद अनुसार निर्धारित की गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 अगस्त 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.jssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। अब जानते हैं आज की दूसरी विज्ञप्ति के बारे में, जो आईबीपीएस द्वारा जारी की गई है। आईबीपीएस यानी इंस्टीट्यूट ऑफ पर्सनल सिलेक्शन, जहां क्लर्क के पद के लिए भर्तियां जारी की गई है, जिसमें कुल पदों की संख्या 4045 है। इच्छुक आवेदक इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मान्यता प्राप्त संस्थान से किसी भी विषय में स्नातक होना अनिवार्य है। आवेदन करने के लिए आवेदक की आयु सीमा 20 वर्ष से 28 वर्ष तक रखी गई है। वेतनमान 19,900 से सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये प्रति माह मूल वेतन निर्धारित है। आवेदन 21 जुलाई 2023 तक किया जा सकता है। अधिक जानकारी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ibps.in से भी प्राप्त कर सकते हैं। अब जानते हैं एसएससी एमटीएस द्वारा जारी वैकेंसी के बारे में। एसएससी यानी कर्मचारी चयन आयोग, जहां एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ और हवलदार के पद के लिए भर्तियां निकाली गई है, जिसमें एमटीएस नॉन टेक्निकल के एक हज़ार एक सौ अंठानवे और हवलदार सीबीआईसी और सीबीएन के 360 रिक्तियों के लिए आवेदन किया जा सकता है। मतलब कुल एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन पदों के लिए भर्तियां जारी की गई है। आवेदन के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदक को दसवीं पास होना अनिवार्य है।
आवेदक की न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम 25 व 27 वर्ष पद अनुसार तय की गई है। वेतनमान 18,000 से 22,000 रुपये प्रति माह निर्धारित है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 21 जुलाई 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। अगली विज्ञप्ति है EMRS से। EMRS यानी एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल, यहाँ टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के तौर पर principal, post graduate teacher, accountant, junior secretariat assistant, lab attendant जैसे पदों पर भर्तियाँ जारी की गई है, जिसमें कुल चार हज़ार बासठ पदों पर आवेदन किया जा सकता है। अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता अलग अलग पद के अनुसार आईएससी, बीकॉम और पीजी के साथ बीएड होना अनिवार्य है। वहीं अभ्यर्थी की आयु सीमा न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 30, 40 और 50 वर्ष पद अनुसार रखी गई है। उसी प्रकार वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल एक, दो, छः, आठ और 12 पद अनुसार निर्धारित है। आवेदक 31 जुलाई 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.emrs.tribal.gov.in से भी ले सकते हैं। अब अगली विज्ञप्ति की बात करते हैं, जो झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा नगर पालिका की भर्ती के लिए जारी की गई है। यहाँ झारखंड नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु गार्डन अधीक्षक, वेटनरी ऑफिसर, सैनिटरी सुपरवाइजर, राजस्व निरीक्षक आदि जैसे पदों के लिए आवेदन किया जा सकता है, जिसमें कुल 921 पदों पर भर्तियां जारी की गई है। इसके लिए आवेदक की शैक्षणिक योग्यता कृषि विज्ञान में स्नातक, वेटनरी साइंस में स्नातक, वाटर सैनिटेशन में डिप्लोमा, सैनिटरी इंस्पेक्टर में पीजी डिप्लोमा आदि पद अनुसार होना अनिवार्य है। आयु सीमा की बात करें तो 21 से 35 वर्ष तक के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल तीन, चार, पाँच और छः पद अनुसार निर्धारित है। इसमें आवेदन करने की अंतिम तिथि 19 जुलाई 2023 तक रखी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.jssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। आज की आखिरी विज्ञप्ति है आईएसपी नासिक से।
आईएसपी यानी इंडियन सिक्योरिटी प्रेस, यहाँ वेलफेयर ऑफिसर और junior technician, turner, machinist, grinder, fitter आदि के पद के लिए आवेदन किया जा सकता है, जिसमें कुल पदों की संख्या 108 है। वेलफेयर ऑफिसर के पद पर आवेदन के लिए आवेदक की शैक्षणिक योग्यता संबंधित क्षेत्र में डिग्री या डिप्लोमा और जूनियर टेक्नीशियन के पद के लिए आईटीआई सर्टिफिकेट होने की अनिवार्यता है। आयु सीमा की बात करें तो अधिकतम 25 वर्ष और 30 वर्ष पद अनुसार रखी गई है। वेतनमान अठारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये से एक लाख तीन हज़ार रुपये प्रति माह निर्धारित की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि 31 जुलाई 2023 है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ispnasik.spmcil.com पर विजिट कर सकते हैं। ये थी वैकेंसी से जुड़ी कुछ जानकारियाँ जो केंद्र और राज्य सरकार ने आमंत्रित की है। आशा करती हूँ ये जानकारियाँ आपके काम आएगी। ऐसे ही अन्य जानकारियों के लिए देखते रहे रोजगार समाचार। साथ ही कोई विचार आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel DD Jharkhand को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके कमेंट सेक्शन में जाकर आप अपने विचारों को लिख सकते हैं। विज्ञापनों की अधिक जानकारी के लिए प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका रोजगार समाचार भी पढ़ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।